किस तरह से आप उनके जवाब को देखते हैं और आपको क्या लगता है कि उनके लिए किस तरह की नीती बनाई जाने चाहिए और सूर्सकर्मियों को पूरु की भरती जिनता पार्टी की सरकार ने अंगेज किया था उन सब को वर्तमान की सरकार ने नोकरियों से खटा दिया उनकी सेवाइं से माप्त कर दी इसी विशे को लेकर आज मेरा प्रशन था और मने मुखे मंतर जी से मैंने प्रशन भी किया कि क्या इनको दुवारा से रखा जाएगा या विशे में कोई ऐसी योजना है तो सरकार की उसे बिलकुल साफ दौर पर मना है कि ऐसी कोई योजना नहीं है कि इन आउट्सोर्स कर्मियों को रखा जाएगा हमने कहा कि ये बहुत समेदर सिल मुद्दा है कोविड ऐसी महामारी पुरी दुनिया में आई जो किसी को भी पता नहीं था कि ये कोविड है क्या उसमें और उसमें हमारी की स्थिति में जब बेटा पिता के पास नहीं जा रहा था भाई भाई के पास नहीं जा रहा था तो ये कोविड के दौरान जो आउट्सोर्स कर्मी चाहे वो वार्ड अटेंडन्ट थे चाहे वो सफाई करमचारी थे चाहे वो ड्राइवर्स थे चाहे कार है जहां उनकी सेवाइं समाप्त कर दी वहीं पिछले नौ महीने से उनको सेलरी नहीं दी गई और इसके साथ ही मैंने दूसरा जो मुद्दा उठाया कि कोविड के दौरान मेरे विधानसवाक्षेतर सुन्दनगर के सीवल हॉस्पिटल में पांसो एल्पी की केपैस्टी क पिएस से प्लांट स्थापित किया गया था जैरम ठाकुर जी पूर मुख्य मंत्री जी ने उसका उद्गातन भी किया था और लोगों को क्योंकि सुन्दनगर का सीवल हॉस्पिटल है और जहां बहुत से डिस्टिक हॉस्पिटल से ज्यादा उपेड़ी है उस ऑक्षिजन सत्र के दोरान मैंने उस प्लांट का मुद्दा उठाया था कि यह पिएस से प्लांट बंद है उसकी सर्विस होनी है उसका एक पार्ट खराब है तो मुझे सदन के अंदर स्वस्थे मंत्री जी ने जवाब दिया था कि एक सब्ता के अंदर अंदर यह पिएस से प्लांट ज जाएंगी लेकिन अब ये कितना सत्य साबित होगा ये तो बविश्य ही बताएगा और उसके साथ जो प्लांट को चलाने की मैंने बात कही कि उसकी सर्विस होनी है कोई पार्ट उसका खराब है उसको लेकर भी मुख्यमंतर जी ने कहा है कि मैं अधिकारियों से रिपोर्ट मं पागया है किया आपको ना समाचार पतर पर मेडिया पर भी विस्वास नहीं है और ना चूने हुए प्रतिनीधी पर भी विस्वास नहीं है आपने कहा कि मैं अधिकारियों से रिपोर्ट मंगवाँगा तो मुझे लगता है कि इस सदन के अंदर सरकार की और से जो जवाव पाता है वो जूट बोलने का काम जो है सरकार सदन के बाहर तो करती है लेकिन सदन के अंदर भी कर रही है मैं सीधा सीधा आरोप सरकार पर लगा रहा हूं कि प्रदेश के मुख्य मंत्री जी भी और प्रदेश के मंत्री भी सदन के अंदर जूट बोलकर सदन को गुम्रा करने का प्रयास पिछले चौदा महिने से कर रही है